सावधान, खबरदार, होशियार। अभी मैं जो आपसे बात करने वाला हूँ, इससे आपके दिलों को ठेस पहुँच सकती है, तकलीफ़ हो सकती है। हो सकता है कि आपको मुझ पर गुस्सा आए, आपको हो सकता है कि अपने तय मापदंडों, मानदंडों को जब ठेस पहुँचती है तो तकलीफ़ होती है। और बात हो रही है एक ऐसी फ़िल्म की जिसके बारे में आम तौर पर सारे लोगों ने तारीफ़ें ही तारीफ़ें की है। और जब सब लोग आम राय, लगभग राष्ट्रीय सहमति हो किसी बात पर कि फ़िल्म बहुत शानदार है, लंबे समय के बाद ऐसी फ़िल्म आई है और एक आदमी किस तरह से गरीबी से, गुर्बत से उठकर ऊंचाई हासिल करता है और मेहनत से दुनिया में कैसे सब कुछ हासिल किया जा सकता है, इसकी दास्तान है। ऐसी फ़िल्म के बारे में जब आप क्रिटिकल गेज डालते हैं, अपनी आलोचनात्मक दृष्टि डालते हैं, बहुत सारे लोगों को तकलीफ़ हो सकती है। तो इसलिए पहले ही मैं अलर्ट कर रहा हूँ, बाद में मत कहिएगा कि आपने ये क्या कर दिया। तो जिन लोगों को फ़िल्म से धार्मिक हद तक प्यार है, जो उससे उसके बारे में कुछ भी नहीं सुनना चाहते हैं, ऐसे लोग कृपया इस वीडियो को ना देखें क्योंकि उनको तकलीफ़ होगी, गारंटेड तकलीफ़ होगी। बारहवीं फ़ेल मोटे तौर पर देखिए, इसको जिस तरह से समीक्षकों ने और मेन स्ट्रीम मीडिया से लेकर सोशल मीडिया में जिस तरह से इस फ़िल्म को देखा गया, ये film underdog achieving something film है, ये फ़िल्म गरीबी से उठकर कामयाबी हासिल करने की फ़िल्म है। इस तरह से इस फ़िल्म को पोर्ट्रे किया गया है कि किस तरह से चंबल के एक छोटे से गाँव का एक गरीब सा बच्चा दिल्ली आकर किस तरह से आईएएस ऑफिसर बन जाता है, आईपीएस ऑफिसर बन जाता है। ये दास्तान है, सिंपल नैरेटिव एक तरह से तो आप देखें, जिसको बोलते हैं कि लीनियर फ़िल्म है। तकलीफ, गरीबी, संघर्ष, कामयाबी, मतलब स्टेप बाय स्टेप। मैं इस फ़िल्म में कम से कम बारह ऐसी ऐसे बिंदु मैं देख रहा हूँ और फ़िल्में में, फ़िल्मों में आपने भी इसको देखा होगा, शायद इस तरह से ना देखा होगा, जिसके आधार पर मुझे लगता है कि ये फ़िल्म गरीबी की फ़िल्म नहीं है, ये फ़िल्म हिंदी मीडियम के एक बच्चे के कामयाबी हासिल करने की फ़िल्म नहीं है, बल्कि ये फ़िल्म प्रिविलेज की फ़िल्म है, ये फ़िल्म विशेषाधिकारों की फ़िल्म है, ये फ़िल्म जन्मजात विशेषाधिकारों की फ़िल्म है। इसका उदाहरण एक एक करके मैं आपको दे रहा हूँ। पहला उदाहरण, इस फ़िल्म को आप चप्पलबाजों की फ़िल्म कह सकते हैं। इस फ़िल्म में कई किरदार बार बार चप्पल उठाते हैं और चप्पल से किसी न किसी को मारते हैं या चप्पल दिखाते हैं, और ये सारा कुछ उसी परिवार के लोग करते हैं जिस परिवार के Manoj Sharma आईपीएस बाद में बनते हैं। सबसे पहली बार चप्पल उस परिवार का जो मुखिया है, मनोज के पिता, मनोज के बाप, वो अपने अधिकारी को, अपने से उच्च पदस्थ, अपने से बड़े पद के एक अधिकारी को चप्पल दिखाते हैं और आरोप लगाते हुए, जिस आरोप की सत्यता शायद हमें नहीं मालूम कि फाइनली उस केस में क्या किस रूप में सेटल हुआ, कि वो लोकल विधायक के लिए काम करता है और उसको कुछ गलत कहने, करने के लिए कहा गया है, नहीं करता है तो इसकी बातचीत के बीच में वो चप्पल दिखाता है और इसकी वजह से बाद में फिर उसका, उसको नौकरी से बर्खास्त किया जाता है। तो पहली बार मनोज के पिता चप्पल दिखाते हैं, दूसरी मारते हैं, बल्कि दो दो बार मारते हैं। दूसरी बार चप्पल मनोज के भाई मारते हैं, जो कि एक जुगाड़ चला रहे हैं, तो वो दोनों वो जो गाड़ियां होती हैं जो वो चला रहे हैं और एमएलए के एमएलए के एक चमचे को चप्पल मारते हैं। ये दूसरी बार चप्पल का जिक्र आता है। तीसरी बार चप्पल चलते चलते बच जाता है जब मनोज पर लाइब्रेरी का मैनेजर एक एलिगेशन लगाता है और मनोज उनको चप्पल दिखाता है, चप्पल मारते मारते रुक जाता है। अब भारतीय समाज में कोई एक परिवार बार बार चप्पल मार और दिखा रहा है, कितना बड़ा प्रिविलेज होगा जब आप एमएलए के चमचे को चप्पल मार रहे हैं, आप एक विधायक के लिए काम करने वाले एक अधिकारी को चप्पल मार रहे हैं, आप जिनके लाइब्रेरी से आपको पैसे मिल रहे हैं उसके मैनेजर को आप चप्पल मार रहे हैं, ये प्रिविलेज कितने लोगों को हासिल है? आप इसकी जगह Manoj Sharma की जगह आप Manoj Sharma का नाम मनोज मौर्य, मनोज पटेल, मनोज यादव, मनोज जाटव, मनोज मीना रख के देख लीजिए। मनोज गुर्जर, चंबल में बहुत बड़ी संख्या में गुर्जर आबादी है। कोई क्या ये वो भी कर सकता है? सोच कर देखिए, हो सकता है कि कर सकता है, हो सकता है नहीं कर सकता, मुझे नहीं मालूम। दूसरी बात, चप्पल के बाद इस फिल्म में बंदूकें भी निकलती, बंदूक निकलती है। एक डाकिया मनोज के पिता की बर्खास्तगी की खबर लेकर उनके घर आता है और उसके घर में पहले तो उनका भाई धमकाता है, दादी उनको धमकाती है, फिर दादी कहती है जा बंदूक अंदर से ले आ, और एक लाइसेंसी बंदूक अंदर से लेके आता है। फायरिंग करने की कोशिश होती है, जो हवाई फायरिंग होकर रह जाती है। घर में लाइसेंसी बंदूक है और उसकी दादी को ये चलाने का हौसला है, बंदूक चलाने का। सामान्य बात मुझे नहीं लगता है, सामान्य बात है, नॉर्मल नहीं है। भारतीय समाज व्यवस्था में हर किसी को इतना विशेषाधिकार नहीं है कि वो इतना शौर्य, इतना साहस दिखा सके और दिखाकर भी आप एक सरकारी अधिकारी पर, कर्मचारी पर बंदूक की फायरिंग करते हैं और इसके बावजूद आप बिल्कुल साफ बचे रह जाते हैं। बल्कि करने का आपको साहस ही कहाँ से आता है? तो विशेषाधिकार की लिस्ट में ये दूसरी कहानी।
तीसरी कहानी ये है जो मनोज के भाई और मनोज जब मिलकर वो जुगाड़ चला रहे होते हैं और एमएलए के गुंडे या चमचों के साथ उनकी लड़ाई होती है, उसके बाद पुलिस उनको अरेस्ट करके ले जाती है, जुगाड़ उनका रोक कर। थाने में दोनों भाई का झगड़ा होता है वहाँ के थानेदार के साथ और बात यहाँ तक पहुँचती है कि मनोज के भाई कहता है कि जा मनोज घर से बंदूक ले आ, दुनाली ले आ। और थानेदार मनोज को दुनाली ले जाने के लिए जाने देता है। क्या भारतीय थाने में यह संभव है कि कोई दो नौजवान लड़के ये करके और थानेदार के साथ निकल जाए? मुझे तो लगता है कि वो वहाँ पर एक एनकाउंटर आमतौर पर भारतीय थाने की स्थितियों में जितना मैंने देखा है, आपने भी देखा होगा, ये सामान्य स्थिति नहीं है। और वहाँ से मनोज दौड़ता हुआ डीएसपी के घर पे पहुँच जाता है। डीएसपी का दरवाज़ा उसके लिए खुल जाता है, डीएसपी को वहाँ पूछता है, व्यवस्था पूछता है, डीएसपी उसकी बात सुन लेता है और डीएसपी आकर थाने में दोनों भाइयों को छुड़ा देता है। इतने सारे संजोग सबके साथ संभव है क्या? क्या इतनी आसान बात है, इतना नॉर्मल है? तब ये देश क्या इतना ये ऐसे ही लीनियर तरीके से चल रहा है? तो मुझे लगता है कि दूसरा प्रिविलेज भी जो है, तीसरा प्रिविलेज, वो भी आमतौर पर सामान्य भारतीयों के लिए उपलब्ध नहीं है, Manoj sharma और उसके परिवार के लिए उपलब्ध है। तो ये एक तीसरी असामान्य बात। चौथी बात, इस फिल्म को अगर कोई ये कहता है कि गरीबी, गुर्बत और बहुत नीचे से उठ के संघर्ष करते हुए सतह फोड़ कर निकल कर एक आदमी कामयाबी हासिल कर रहा है, तो मनोज के पिता, मनोज के दादा भारतीय फौज में नॉन कमीशन्ड ऑफिसर, मतलब जे संभवतः जेसीओ सूबेदार पद पर हैं और वहाँ से उसकी वजह से उनकी दादी को पेंशन मिलती है। पिता सरकारी कर्मचारी हैं, घर में ज़मीन है, गाय है, तो ये कोई बीपीएल परिवार तो नहीं है। मतलब कोई कहे कि ये एकदम गरीबी से उठकर कामयाबी हासिल करने की कहानी है, तो इस फिल्म में जो दिखाया गया उसके हिसाब से उसकी पुष्टि। तो घर में लाइसेंसी बंदूक है, मतलब ये सामान्य स्थिति नहीं है। घर से पढ़ने के लिए बच्चे को बाहर भेजा जा रहा है, इतने पैसे हैं, हाई कोर्ट तक में मुकदमा मुकदमे लड़े जा रहे हैं, तो ये सामान्य परिवार नहीं है, मतलब एक प्रिविलेज वाला ही परिवार है। ठीक है, मतलब बहुत राजा महाराजा नहीं है, लेकिन मतलब एकदम भिखारी भी नहीं है, मतलब उस तरह का परिवार भी नहीं है। एक और जो मुझे लगता है कि महत्वपूर्ण बात देखनी चाहिए, वो पांचवा बिंदु है कि घर के अंदर जो चर्चा चलती है, बल्कि एक और बात इसी में जोड़ लीजिए कि पिता घर में कविताएं सुना रहा है। भारत में कविताएं वविताएं कौन सुनाता है, मतलब शास्त्रीय कविताएं सुनाई जा रही है, हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा जैसी कविताएं सुनाई जा रही है, तो कविता पाठ भी हो रहा है, तो घर ठीक ठाक घर है, मतलब कुल मिलाकर जो मेरे कहने का मतलब है।
इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो एक घर के अंदर चर्चा बार बार चलती है कि बारहवीं पास कर लेगा तो इसको नौकरी मिल जाएगी। ये कॉन्फिडेंस भी बहुत असामान्य सा कॉन्फिडेंस है। मतलब उन्नीस सौ पंचानवे में दो हज़ार पाँच में आईपीएस बनते हैं Manoj Sharma. तो उस समय तक रोज़गार की इतनी सामान्य स्थिति नहीं थी। उससे चार साल पहले की कहानी मान लें तो 2000 के आसपास बच्चा बारहवीं पास कर लेगा तो इसको सरकारी नौकरी मिल जाएगी। ये कॉन्फिडेंस भी असामान्य है। ये कॉन्फिडेंस भी कहाँ से आता है देखना पड़ेगा, इसका भी स्रोत जानना पड़ेगा कि ये कॉन्फिडेंस बारहवीं पास कर लेगा तो बस सेट हो जाएगा कहीं ना कहीं। तो ये भी बहुत सामान्य स्थिति नहीं है। मध्य प्रदेश वगैरह में बेरोजगारी का जो हाल है उसमें ये बहुत सामान्य कहानी नहीं है। छठा पॉइंट, मनोज ग्रेजुएट हो जाते हैं, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी के लिए वो ग्वालियर आते हैं, वहाँ पर उनका बक्सा खो जाता है जिसमें उनके सारे रुपये रखे हुए हैं, संकट में है। ऐसे समय में एक होटल में जाते हैं और होटल वाला उनको बैठा कर खाना खिलाता है, पैसे नहीं लेता। ये भी मनोज ने वहाँ पर अपना पूरा नाम बताया है कि नहीं बताया, इस फिल्म में बताया नहीं गया है, लेकिन इस ये सामान्य स्थितियों में ये होता नहीं। मतलब इतने सारे अच्छे संजोग लाइफ में होते हैं, अगर किसी के हो रहे हैं तो इसका मतलब वो असाधारण कुछ भाग्य या कुछ और लेकर आया है, पता नहीं, जिस जिस पर मुझे तो यकीन नहीं है कि ये कोई कहानी सिंपल है। वहाँ एक कोई मिस्टर पांडे मिलते हैं, वो उसको दिल्ली ले आते हैं। ये भी मतलब क्या मिस्टर पांडे को ये पता चला होगा कि वो Manoj Sharma है? Manoj Sharma की जगह क्या कुछ कोई और नाम होता तो भी वो ले आते? आप विचार कीजिए। मुझे लगता है कि कहानी यहाँ पर भी लीनियर नहीं है, जटिल जटिल है। दिल्ली आने के बाद मनोज की लाइफ में गौरी भैया आते हैं जिनको ओबीसी बताया गया है, और ओबीसी होने के नाते छः बार वो छठी बार प्रतियोगिता परीक्षा दे रहे हैं यूपीएससी की, मेंस क्लियर कर चुके हैं, इंटरव्यू देंगे, तो वो एक तरह से शागिर्दी में इनको ले लेते हैं और बहुत सारी तरह से उनको मदद करते हैं। गौरी भैया बाद में जब वो अपनी इंटरव्यू में पास नहीं होते हैं तो चाय की दुकान खोल लेते हैं। मुझे लगता है कि पूरी दिल्ली में क्या पूरे देश में जो सिविल सर्विस की परीक्षा दो बार पास कर चुका है मेंस, वो चाय तो नहीं ही बेचेगा, वो कुछ और कर लेगा। बहुत सारी उसकी काबिलियत का एक लेवल होगा जहाँ पर वो कुछ और उसको करते हुए मुझे लगता है कि देखना चाहिए। दिल्ली में मैंने नहीं सुना है कि कोई ऐसा चाय वाला होगा जो यूपीएससी मेंस दो बार क्लियर करके चाय बेच रहा होगा। तो ये भी, और चाय का चाय का ठेला ठेला चला रहा होगा, होटल चला, चला सकता है ढंग का, कुछ और कर सकता है। बहुत नॉर्मल नहीं है, मतलब लीनियर नहीं है। हो सकता है होने को तो बहुत कुछ होता है। फिर गौरी भैया Manoj Sharma को अपना घर दे देते हैं, एक नौकर दे देते हैं और उसके बाद वो तैयारी करता है। तो ये सब भी मतलब इतने संजोग किसी एक आदमी के जीवन में आते नहीं हैं। श्रद्धा जोशी के साथ जो मतलब एक तरह से मेरा आठवां पॉइंट है कि श्रद्धा जोशी के साथ जो अफेयर फिर मनोज का होता है। ये भी जोशी और शर्मा के अफेयर में कोई नॉन लीनियरिटी नहीं है मतलब वो कोई कंटिन्यूटी कहीं पर ब्रेक नहीं है, भारतीय समाज के हिसाब से ही वो सारा कुछ है। और सब कुछ होते हुए भी जब पता चल जाता है मनोज श्रद्धा के पिता को कि लड़का अब मेंस क्लियर कर चुका है या मेंस मतलब प्रीलिम्स क्लियर कर चुका है तो फिर वो उसको आने देते हैं। इंटरव्यू के समय भी वो आती हैं। तो मतलब एक सुखद अंत की तरफ़ कहानी बहुत आसानी से ऐसी प्रेम कहानियाँ बढ़ सकती हैं क्योंकि Joshi weds Sharma is now it's norm it's normal thing it's common sense के हिसाब से ये एक सामान्य सी चीज़ है। कोचिंग में एडमिशन भी मिल जाना मतलब बहुत गरीब परिवार का होने से दिल्ली के अच्छी कोचिंग इंस्टीट्यूट में एडमिशन मिल जाना भी इस तरह से हो नहीं सकता है। तो ये भी एक बिंदु है जिस पर कि विचार करना चाहिए। मुझे लगता है कि यहाँ पर भी एक नॉन लीनियरिटी है वैसे, ये नवा नवा पॉइंट है मेरी पूरी बातचीत का। दसवां पॉइंट एक बहुत चौंकाने वाली बात है, ये आमतौर पर होता नहीं है कि मनोज की लाइफ में एक आईएएस टॉपर आते हैं और फिर वो मनोज एक दिन टहलते हुए उनके घर पे जाता है और उस समय वो बड़ा अधिकारी बन चुका है, सारी सिक्योरिटीज वगैरह वो पार करके वो जाता है घर के अंदर और मेंटोर करते हैं, फिर मेंटोरशिप उसको मिल जाती है उस आईएएस ऑफिसर की। ये भी बहुत असामान्य सा संजोग है जो आमतौर पर लोगों की लाइफ में नहीं होने वाला है। जो लोग प्रतियोगिता परीक्षा दे रहे हैं, अगर वो सोच रहे हैं कि उनको आईएएस टॉपर से गाइडेंस मिल जाएगा तो ये कितने लोगों की लाइफ में होगा? मतलब एक लाख में एक या एक लाख में दो, बहुत हुआ तो आमतौर पर ये होता नहीं। तो मनोज की पृष्ठभूमि का इसमें कितना योगदान है, ये एक देखने वाली बात है। इस पूरे फ़िल्म का जो सबसे जटिल पहलू है मुझे लगता है, वो है मनोज का इंटरव्यू। मनोज इंटरव्यू में एंटर करते हैं और जिस तरह से वो जवाब देते हैं, आपने भी देखा होगा वो एक भाषणबाजी वाले अंदाज में बहुत सारी चीज़ें कहते हैं, तो ब्यूरोक्रेसी उस तरह से चलती नहीं है, तो उसको कायदे से फिर कह दिया जाता है कि आप बाहर जाइए। इस बीच में यह भी देखा जाता है कि बहुत सामान्य से अंग्रेजी का एक शब्द बोला जाता है तो उसका वो मतलब पूछता है मनोज। मैं सोचता हूँ कि एक आदमी अगर ग्रेजुएट है और उसके बाद चार साल दिल्ली में अगर सिविल सर्विस की परीक्षा की तैयारी कर रहा है, इसमें वो हिंदी इंग्लिश सब कुछ पढ़ रहा होगा, अखबार पढ़ रहा होगा, द हिंदू पढ़ रहा होगा, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ रहा होगा, सारे लोग पढ़ते हैं। प्रतियोगिता परीक्षा देने वाला अगर हिंदी से भी परीक्षा की तैयारी कर रहा है तो ये ये अखबार तो पढ़ता ही पढ़ता है। इंग्लिश न्यूज़ चैनल देख रहा होगा, निश्चित रूप से सबको कहा जाता है देखने के लिए। उसको इतनी सामान्य सी अंग्रेजी का शब्द क्यों नहीं समझ में आया? और ये न समझ में आना अगर Manoj Sharma की जगह किसी और के साथ होता तो किसको कितना बड़ा गधा माना जाता है। तो बहुत सारे मैं एक बल्कि आईएएस ऑफिसर्स को जानता हूँ जो हिंदी बैकग्राउंड से हैं, आए हैं, उन्होंने अंग्रेजी में मेहनत की, अंग्रेजी में उन्होंने परीक्षा दी और इंग्लिश में इंटरव्यू देकर पास आउट होकर आज विभिन्न जगह विभिन्न पदों पे हैं। तो ये संघर्ष किए बगैर भी मनोज महान है और वो हिंदी एक सामान्य अंग्रेजी का शब्द भी नहीं जानता है, मतलब ये भी बहुत अजीब सी बात है। इससे बड़ा आश्चर्य होता है कि इंटरव्यू बोर्ड उनको दोबारा बुलाता है।
जो आमतौर पर बहुत ही अजीब सा संजोग है। इंटरव्यू बोर्ड का कास्ट कंपोजिशन मुझे नहीं मालूम कि उसमें किसने अपना वजन रख दिया होगा, लेकिन उस समय के यूपीएससी का के मेंबर्स की लिस्ट अगर मैं देख रहा हूँ 2005 के, तो पूरी तरह से सवर्ण बोर्ड था उसमें। हालांकि और बाहर से एक्सपर्ट वगैरह बुलाए जाते हैं, भिन्न उसमें वर्ग के लोग हो सकते हैं। ये कुछ तो हुआ है जो बहुत सामान्य नहीं है, जिसकी वजह से ये हुआ होगा, और ये मुझे चौंकाता है। ये भी एक प्रिविलेज के बगैर मुझे नहीं लगता है कि हो सकता है। एक जो एक बारहवां प्रिविलेज मुझे लगता है इसमें ये भी है कि देखिए, अगर आप उस तरह से देखें तो भारत में विभिन्न भाषा समुदायों के लोग हैं, तमाम लैंग्वेज के लोग हैं। दिल्ली में होने की वजह से आप अगर हिंदी में इंटरव्यू दे रहे हैं तो इंग्लिश के बाद आप प्रिविलेज की सीढ़ी में दूसरे नंबर पे हैं। उसके बाद वाले के लिए तो कोई गुंजाइश ही नहीं है कि कोई कन्नड़ में आके इंटरव्यू दे दे तो इंटरव्यू बोर्ड के तो सारे, लगभग सारे मेंबर कह देंगे हमें तो कन्नड़ आती नहीं है, तो इंटरव्यू हो ही नहीं पाएगा। तो ये भी एक तरह का प्रिविलेज है असल में, आप दूसरे लैंग्वेज के मुकाबले कहीं ना कहीं आप प्रिविलेज पोजीशन में खड़े हैं। तो ये बारह बिंदु के बाद फिर मैं सोचता हूँ कि मनोज फिर की जो कामयाबी है उसको कैसे देखा जाए। दो थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क मुझे यहाँ पर मदद करते हैं इस बात को समझने में कि ये क्या हुआ होगा। नंबर वन, प्रोफेसर पेगी मैकिंटोश का, पेगी मैकिंटोश का वाइट प्रिविलेज की जो थ्योरी है वो मुझे इस मामले को समझने में मदद करती है। और दूसरी थ्योरी है सी राइट मिल का सोशियोलॉजिकल इमेजिनेशन। इन दोनों थ्योरीज को अगर आप पढ़ें, इसके छोटे छोटे वीडियोज़ आप देख सकते हैं, sociological imagination by C Wright Mill and white privilege by professor Peggy McIntosh. इन दोनों को अगर आप छोटे छोटे वीडियोज़ में देखेंगे तो मुझे लगता है कि इस पूरे परिघटना को समझने में आसानी होगी। जैसे होता है ना, एक कोई एक कैंडिडेट थी ना जो अभी दो तीन साल पहले जिससे पूछा गया था कि साड़ी का आपका जो फॉल है उस पर किसकी डिजाइन बनी हुई है, और उसको उस साल का इंटरव्यू की वो टॉपर थी, दो सौ पंद्रह नंबर मिले थे जो उस साल का सबसे ज़्यादा नंबर था। तो इंटरव्यू बोर्ड अपने सामाजिक बायसेस के साथ ही होता है, लोग अपना समाज और अपनी पृष्ठभूमि पीछे छोड़ के तो आ नहीं सकते, आदमी आसमान से तो टपक नहीं सकता है। इसका बायस का लाभ अलग अलग लोगों को अलग अलग ढंग से मिलता है, लेकिन चूंकि इंटरव्यू बोर्ड में और यूपीएससी में सवर्ण ज़्यादा होते हैं तो उनको थोड़ा ज़्यादा इसमें वेटेज है। इस पर काफ़ी रिसर्च भी हो चुका है कि इंटरव्यू में किस तरह से जो सवर्ण कैंडिडेट है उनको ज़्यादा प्रेफरेंस आता है। तो ये एक फैक्ट है जो कि रॉयल हॉलोवे लंदन के एक रिसर्चर अरविंद कुमार ने भी इस पर रिसर्च किया। काफ़ी लोग इस पर रिसर्च ऑलरेडी कर चुके हैं, फैक्ट है, जानती है सरकार भी जानती है कि समस्या है। तो ये एक दो सोशल जो जो फ्रेम है इसमें, तो ये देखिए प्रिविलेज जो है वो हमेशा विजिबल नहीं होता है।
जिसको मिल रहा है उसको भी कई बार विजिबल नहीं होता है, लेकिन वो उसके साथ चल रहा होता है और ख़ास समय में उसको वो निकाल कर उसका इस्तेमाल कर ले सकता है। ये लगभग आपके बैंक की वो एफडी है जिसके बारे में आपको भी पता नहीं, लेकिन वो है, और जब आपको ज़रूरत पड़ती है और बैंक आप खंगालते हैं तो आपको एक एफडी मिल जाती है। इस तरह की चीज़ है कि आप इस समय आप बता दें होटल में कि मेरा नाम मनोज पांडे या Manoj sharma है और इसकी वजह से होटल का मालिक आप पर बेनेवोलेंट हो जाए, ये इस प्रिविलेज को समझ पाना उतना आसान नहीं। जो इस्तेमाल कर रहा है उसका दोष भी नहीं है, लेकिन वो उस प्रिविलेज को हासिल कर रहा है। एटलीस्ट ईमानदारी की उम्मीद उससे की जाती है कि उसको पता रहे जब वो इस्तेमाल कर रहा है कि मैंने इस प्रिविलेज का इस्तेमाल किया है। या इंटरव्यू में जब उसको दोबारा बुलाया गया तो उसको पता होना चाहिए कि अगर एक शेड्यूल कास्ट का कोई कैंडिडेट होता तो शायद उसको दोबारा नहीं बुलाया जाता है, ओबीसी कैंडिडेट होता तो उसको नहीं बुलाया जाता। इस प्रिविलेज को समझने की ज़रूरत है। तो प्रिविलेज जो मतलब है, जो एक मतलब नैपसेक है, एक बैग, बैकपैक की तरह है जिसमें आप जो आपके पास रखा होता है। सबके पास अलग अलग प्रिविलेजेज हैं। कोई अच्छे स्कूलों में पढ़ता है तो उसके प्रिविलेज हैं, उसको एलुमनाई नेटवर्क मिल जाता है। कॉलेज में उस तरह से अच्छे जगह पढ़ता है तो उसको नेटवर्क मिल जाता है। बाप जिनके अफसर हैं उनको उनके दोस्तों का नेटवर्क मिल जाता है। जो अगर वकालत में घुस रहा है और उसके बाप अगर जज हैं तो उसको कॉलेजियम में बेनिफिट मिल जाता है। तो ये सब प्रिविलेजेज हैं, इसका इस्तेमाल हर आदमी नहीं करता है, लेकिन उसके पास होता है और अक्सर जब ज़रूरत पड़ती है तो लोग कर लेते हैं। तो ये जो इनविजिबल नैपसेक है, इनविजिबल बैकपैक है, ये मनोज के कंधे पर लदा हुआ है। मनोज को मैं उसके लिए दोष नहीं दे रहा हूँ कि उन्होंने उसका उसका पैदा हुए जहाँ हुए तो हुए, अब उस प्रिविलेज वाले परिवार के में अगर पैदा हुए तो इसमें मनोज का कोई दोष नहीं है, या वो प्रिविलेजेस के साथ चल रहे हैं, ज़रूरत पड़ेगी तो निकाल के उसका इस्तेमाल करेंगे ही करेंगे। मनोज ने इसका इस्तेमाल किया है। दूसरी जो थ्योरी है सोशियोलॉजिकल इमेजिनेशन की, उसको भी हमको समझने की ज़रूरत है कि किसी व्यक्ति की जो कहानी है उसके साथ एक समय की भी कहानी चलती है। तो एक आदमी का की जो बायोग्राफी है और टाइम की जो जर्नी है, इनके बीच में जगह जगह चीज़ें फिर इंटरसेक्शन होती है, इंटरसेक्ट करती हैं। उन इंटरसेक्शंस पे ट्रूथ है कि एक आदमी की कामयाबी उसकी निजी कामयाबी नहीं है, उसको समय ने कहाँ कहाँ अलग अलग ढंग पे उसको क्रिस क्रॉस किया है। इससे भी किसी आदमी की कामयाबी या नाकामयाबी को देखना चाहिए। जैसे अगर आपने 2009 में इंजीनियरिंग की परीक्षा पास की और इस अगर उस साल आपको नौकरी नहीं मिली तो इसका मतलब ये नहीं है कि पढ़ने लिखने में ख़राब थे। 2009 चूंकि मंदी का साल था और उस समय उस साल नए प्लेसमेंट्स नहीं हुए जनरली, आमतौर पर डाउनसाइजिंग थी, इस वजह से 2009 में आपकी बायोग्राफी 2009 में काट रही है उस जगह पे जब आप प्लेसमेंट चाह रहे हैं, और इस वजह से आप फेलियर हैं। तो इसी तरह से आपके समाज की भी एक जर्नी है, आपकी एक जर्नी है। उस समाज में जो प्रिविलेज है उनको प्रिविलेज का फ़ायदा मिलता है।
अभी हम नहीं कह सकते कि प्रिविलेजेस ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन हाँ, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि हमें प्रिविलेज मिल रहा है और हमारी कामयाबी सिर्फ हमारी कामयाबी नहीं, इसके पीछे जो 25-30 संयोग आपके जो मैंने गिनाए, ये सारे संयोग हैं, इसलिए मैं पढ़ा हूँ। ये संयोग मुझे इसलिए मिल रहा है कि एक स्पेसिफिक सिचुएशन में मैं हूँ, हर किसी को नहीं मिलेगा। इसकी वजह से बाकी लोगों का यूपीएससी में नहीं होना इस वजह से नहीं हो रहा है कि वो कम मेहनत कर रहे हैं, इसलिए कहना वो क्योंकि उनको वो सारे संयोग उनकी लाइफ में नहीं आ रहे हैं। तो इस बात को मुझे लगता है कि समझने की ज़रूरत है। अगर मैंने इस समीक्षा के जरिए आप लोगों का दिल दुखाया है तो मैं आपसे बहुत बहुत माफ़ी मांगता हूँ, लेकिन मुझे मेरा इरादा आपका दिल दुखाने का ही था। मैं आपके तय मानदंडों को तोड़ना ही चाह रहा था। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।